नमस्कार, मेरा नाम है अभिनव तुषांशु पांडे और Abhipsa की पूरी टीम की तरफ से मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। तो सबसे पहले हम ये देखेंगे कि हम लोगों ने पिछले वीडियो तक क्या सीखा था। तो हम लोगों ने सीखा था गाउस का प्रमेय, ठीक है, गाउस का प्रमेय। अब एक बार हम इसको याद कर लेते हैं और आज के वीडियो में हम क्या सीखेंगे, गाउस के प्रमेय को कहाँ-कहाँ उपयोग किया जाता है। तो देखिए, गाउस का प्रमेय कहता है कि किसी भी बंद सतह पर, किसी भी बंद पृष्ठ के अंदर अगर हम लोगों ने कोई आवेश क्यू रख दिया है तो उसके पृष्ठ पर कुल, कुल पृष्ठ पर जो विद्युत फ्लक्स की मात्रा होगी वो हो जाएगी विद्युत फ्लक्स बराबर क्यू बटा एप्सिलॉन ज़ीरो। इसके बाद में हम लोगों ने एक और चीज़ देखी थी कि जो फ्लक्स है उसको हम लोगों ने डिफाइन किया था कि फ्लक्स क्या होता है, वो होता है किसी भी, किसी भी क्षेत्र पर कुल मिला के जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता यानी ई है उसको हम किससे, उसका जो है अदिश गुणनफल करते हैं हम उस विद्युत क्षेत्र से। तो ये ई डॉट डी एस, इससे हमको जो है विद्युत फ्लक्स की मात्रा पता चलती है। और अगर हम इसको ढंग से देखें तो ये E D S cos theta होता है, क्योंकि यह एक अदिश गुणनफल है, ठीक है। तो अब यहाँ से हम क्या, हम लोगों ने फाइनली जो है गाउस के प्रमेय के बारे में क्या देखा था, हम लोगों ने देखा था कि फ्लक्स की ये वाली मात्रा और फ्लक्स की ये वाली मात्रा, हमने इन दोनों को मिला दिया और गाउस के प्रमेय में हमको क्या मिलता है, क्यू बटा एप्सिलॉन ज़ीरो बराबर समाकलन ई डॉट डी एस का, ठीक है। तो ये चीज़ जो है हम लोगों ने पिछली कक्षा में सीखी हुई थी। अब आज हम क्या देखेंगे, तो सबसे पहले हम देखेंगे कि गाउस प्रमेय को कहाँ-कहाँ उपयोग किया जाता है, इसके क्या फ़ायदे हैं। उसके बाद में यहाँ कहाँ-कहाँ उपयोग करेंगे, तो सबसे पहले हम एक बिंदु आवेश के लिए जो है गाउस का प्रमेय देखेंगे और उसके बाद में एक आवेशित गोलीय खोल के बारे में बात करेंगे। इसको इंग्लिश में कहते हैं स्फेरिकल शेल, ठीक है, स्फेरिकल शेल। तो इस बारे में बात करते हुए हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें पता चलेंगी। पहली बात, अगर मैं गोलीय खोल की बात कर रहा हूँ तो आप इसकी तुलना कर सकते हैं एक न-, नारियल के खोल से। मतलब ये है कि एक पत-, परत है, इसके अंदर सब कुछ खोखला है, सिर्फ एक परत है, तो अगर मैं एक गुब्बारा फुलाऊं जो गोला है तो वो गोली खोल की तरह हमें दिखाई देगा। प्लास्टिक की गेंदें जो हम खेलते हैं छोटे-छोटे बच्चे, वो गोलीय खोल है। जबकि अगर हम कॉर्क की बॉल यूज़ करें जो पूरी तरीके से सॉलिड होती है तो वो गोली खोल नहीं, वो एक गोली गोला होगा, ठीक है। तो ये फर्क देखने के बाद में चलिए आगे बढ़ते हैं और सबसे पहले हम बात करते हैं कि एक बिंदु आवेश के कारण विद्युत क्षेत्र। अब बिंदु आवेश के लिए हम लोगों ने यहाँ पर क्या देख रहे हैं कि हम लोगों ने एक बिंदु आवेश को यहाँ रखा हुआ है। अब दूसरी चीज़ क्या है कि हम लोगों ने पहले तो आ, कूलम का जो है नियम यूज करके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता वहां निकाली हुई है, लेकिन इस बार हमको क्या करना है, गाउस प्रमेय का अनुप्रयोग करना है। और ये चीज़ आपको सीखना भी जरूरी है। क्यों? क्योंकि ये प्रश्न हमेशा पूछे जाते हैं कहाँ, आपकी बोर्ड परीक्षा में। गाउस प्रमेय से 2017, 18, 19, 20, 21 और 22 हर एक वर्ष ये पूछा गया है। गाउस के प्रमेय का कोई ना कोई प्रश्न पूछा ही जाता है, इसलिए ये बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण टॉपिक हो जाता है। तो देखिए, हम लोगों ने सबसे पहले एक एक आवेश, बिंदु आवेश लिया है, क्योंकि यहाँ पर बिंदु आवेश की बात चल रही है, और इस बिंदु आवेश का परिमाण हम ले लेते हैं, कितना, क्यू ले लेते हैं। ये छोटा क्यू है भाई, है ना। अब हमको गाउसीय प्रमेय को उपयोग करना है, इसलिए हम लोगों ने एक गाउसीय पृष्ठ ले लिया। गाउसीय पृष्ठ मतलब उस गोले के चारों ओर, आप ऐसा समझ सकते हैं कि नारियल के चारों ओर उसका जो खोल होता है, उसी तरीके से आवेश के चारों ओर हम लोगों ने एक खोखला गोला ले लिया। अब इस खोखले गोले में इसकी त्रिज्या मान लेते हैं, तो ये त्रिज्या हमारी इसके केंद्र से यहाँ तक की दूरी ये आर है, ठीक है। अब हम लोगों ने एक एकांक पृष्ठ ले लिया, एक छोटा सा पृष्ठ ले लिया, और इस पृष्ठ के लिए हम लोगों को यहाँ पर कुछ विद्युत फ्लक्स मिलेगा जो कि बहुत छोटा होगा, इसलिए हम इसे डी फाई कह रहे हैं, ठीक है। अगर ये बड़ा होता तो हम इसे फाई कहते हैं। पूरे सरफेस एरिया के लिए जब हम विद्युत फ्लक्स निकालेंगे तो वो फाई रहेगा, अभी ये डी फाई है। अब डी फाई के लिए यहाँ देखिए, हम लोगों ने पहले ही ये निर्धारित किया था, हम पिछले वीडियो में देखे थे क्या कि डी फाई का जो है, जो फॉर्मूला होता है वो क्या होता है, ई डॉट डी एस। अब ये छोटा सा सिर्फ इस क्षेत्रफल के लिए, एक एकांक बहुत ही छोटे क्षेत्रफल के लिए वो डी फाई है। अगर हमें पूरे के पूरे खोल के लिए डी फाई, मतलब फाई की आवश्यकता है, तो यहाँ हम इसका समाकलन करेंगे और क्योंकि यहाँ समाकलन कर रहे हैं तो दूसरी तरफ भी समाकलन करेंगे। और ये वाला जो समाकलन है ये क्या कहता है, ये है एक बंद सतह के लिए समाकलन, ठीक है। तो ये जो बंद सतह का समाकलन है इससे हमको पूरा गोला तो मिल गया और यहाँ क्या बचा, ई डॉट डी एस। अब आप हमारे उद्देश्य के बारे में एक बार फिर सोचिए, हम क्या निकालने वाले हैं यहाँ, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने वाले हैं। इसलिए ये मान तो हमको पता नहीं है तो इसको बाहर निकाल देंगे और हमको यहाँ ई और बंद समाकलन किसका मिला, पूरे क्षेत्रफल का, किसके, इस खोखले गोले के। अब यहाँ गोले का क्षेत्रफल कितना होता है, तो भाई मैंने आपको पहले भी बताया है कि गोले का क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर का घात दो या फोर पाई आर का वर्ग, ठीक है। तो चार पाई आर का वर्ग ये हो गया गोले का क्षेत्रफल, और हम लोगों ने समाकलन किया है बंद समाकलन, तो पूरा का पूरा क्षेत्रफल यहाँ पर आ गया। दूसरी चीज ये है कि अब हम बात करेंगे फाई की, ये क्या है, विद्युत फ्लक्स है, और हम लोगों ने गॉस का प्रमेय जब पहले देखा था तो इसका मान क्या होता है, क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो, ठीक है। तो यही जानकारी हम आगे उपयोग करने वाले हैं। यहाँ देखिए ये क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो ये विद्युत फ्लक्स का मान है, ये मान हम लोगों ने यहाँ डाला और अब हमको मिल गया क्या, चार पाई एप्सिलॉन, चार पाई आर का वर्ग, चार पाई आर का वर्ग, यहाँ था ई, ये देखिए ये कहाँ से आया है, ये ये वाली जानकारी है, तो यहाँ पर ई गुणा चार पाई आर का वर्ग ये आ गया और बराबर किसका है, तो ये बराबर है क्यू बटा एप्सिलॉन जीरो। हमको मान किसका निकालना है, हमको मान निकालना है ई का, और हमारा गणितीय नियम कहता है कि जिस चीज का मान निकालना है उसको छोड़ के बाकी सारी चीजें हम दूसरी तरफ डाल देंगे। तो यहाँ हम करेंगे ई बराबर और यहाँ हो जाएगा क्यू बटा फोर पाई आर का वर्ग एप्सिलॉन नॉट. अब यहाँ पर हमको अगर जानी पहचानी चीज समझ में नहीं आ रही है तो हम क्या करेंगे, हम उन चीज़ों को इकट्ठा कर लेंगे जो एक जैसी हैं या जिनको हम लोगों ने पहले भी देखा हुआ है। तो यहाँ पर देखिए ये चार पाई और ये एप्सिलॉन, ये दोनों जो है चीज़ें मिलके क्या बनाती हैं, परमिएबिलिटी बनाती हैं। तो यहाँ पर हो जाएगा एक बटा चार पाई एप्सिलॉन शून्य और ये क्या है, द्विध्रुव नियतांक है, और यहाँ मिल गया हमको क्यू बटा आर का वर्ग। इस प्रकार हम लोगों ने गाउस के प्रमेय को उपयोग करके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किसी बिंदु जो कि आर दूरी पर है, कहाँ से? हमारे बिंदु आवेश से, उसके लिए विद्युत क्षेत्र की तीव्रता का मान निकाल दिया। ये व्यंजक है और यही आपसे पूछ रहा है। ये एक परिमाण है भाई, ये वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। तो यहाँ पर अगर आप वेक्टर लगा रहे हैं तो हम क्या करते हैं, मॉड्यूलस निकालते हैं, मॉड निकालते हैं, और इस तरीके से ये सिर्फ परिमाण है, ये दिशा नहीं बताता। दिशा बताने के लिए हम दूसरा काम करेंगे, ठीक है। तो ये गणितीय रूप से आपको विद्युत स्थिर वैद्युतीय कूलम के नियम का गणितीय रूप जो है, यहाँ पर हम लोगों ने दोनों चीज़ें कंपेयर कर ली। हम लोगों ने क्या देखा था पिछले वीडियो में कि गॉस के प्रमेय से कूलम का नियम दोनों को सिद्ध कीजिए। उसी तरीके से हम लोगों ने ये पहले भी देखा हुआ है। अब चलिए हम बढ़ेंगे अपनी अगली बात की तरफ, और हमारी अगली बात क्या है कि हमारे पास में एक गोलीय खोल है। मैंने अभी आपको थोड़ी देर पहले बताया कि ये गोलीय खोल क्या है। एक गोला है जैसे कि फुटबॉल, जैसे कि नारियल का खोल, जैसे कि वो जो प्लास्टिक वाली सफ़ेद बॉल आती है या रंग बिरंगी किसी भी कलर की। अब इसके अंदर कोई पदार्थ नहीं है, जो भी है सब बाहर है, जैसे हमारे भगोने होते हैं, ठीक है, गुंडी गगरी। अब यहाँ पर क्या हुआ कि ये हम लोगों ने एक धातु का खोल लिया है और इस धातु पर हम लोगों ने कोई आवेश डाल दिया। ये कितना आवेश है, क्यू है, ठीक है। अब ये आवेश डाल देने के बाद में क्या होगा कि आवेश जो है वो बराबर मात्रा में पूरी तरीके से पूरे ही क्षेत्र में बंट जाएगा। ये बात आपको समझ में आई, आ गई। अब क्योंकि यहाँ पर क्षेत्रफल की बात है, कैसा वितरण हो रहा है, क्षेत्रीय वितरण हो रहा है, सतही वितरण हो रहा है, इसलिए प्रति एकांक क्षेत्रफल में मान लीजिए मैंने यहाँ पर एक छोटा सा एक वर्ग मीटर का क्षेत्र काट लिया, तो इसमें आने वाले कुल आवेश की मात्रा हमको निकालनी है। तो ये क्षेत्रफल कितना है, ये क्षेत्रफल है डी ए, ठीक है, और यहाँ पर आने वाला कुल आवेश कितना होने वाला है, डी क्यू। डी क्यू क्यों बोल रहे हैं, क्योंकि ये बहुत ही छोटी आवेश की मात्रा है। चलिए अब हम क्या देखते हैं कि इसके लिए हमारे पास में रेखीय आवेश घनत्व, उसके बाद में क्षेत्र आवेश घनत्व और उसके बाद में आयतन आवेश घनत्व, ये हम लोगों ने पिछले वीडियोस में भी पढ़ा है। तो यहाँ हम आवेश घनत्व की बात कर रहे हैं जो कि क्षेत्रीय आवेश घनत्व है, ठीक है। और क्षेत्रीय आवेश घनत्व का जो है मान क्या होता है, तो यहाँ पर होता है Q बटा क्षेत्रफल, और यहाँ हम इसको डी क्यू बटा डी ए भी लिख सकते हैं, क्योंकि बहुत ही छोटे क्षेत्र में भी जो आवेश का घनत्व होगा वो एक बराबर होगा। हम लोगों ने मान के चला है कि ये आवेश है, मतलब ये धातु है, और इसलिए हर जगह आवेश का घनत्व तो एक जैसा होगा। तो यहाँ पर हमको ये मिला। अब हम लोगों ने क्या किया कि तिर्यक गुणा कर दिया। तिर्यक गुणा कर दिया मतलब अब हमारे पास में है डी क्यू बराबर सिग्मा और ये फोर पाई आर स्क्वायर. ये फोर पाई आर स्क्वायर क्या है? गोले का क्षेत्रफल है जी। हम लोगों ने यहाँ से यहाँ से फोर पाई आर का वर्ग ये निकाला है। क्या है ये? ये कुल मिला के इस खोखले गोले का क्षेत्रफल है, ठीक है। तो इस तरीके से हमको डी क्यू का मान पता चल गया। अब हमारे सामने स्थितियाँ कैसी हैं ये देखेंगे। पहली बात यह है कि अगर हमारा गोला छोटा है, देखिए यहाँ पर हमारा गोला छोटा है और हमारा जो ये क्या है, ये है गाउसीय क्षेत्र। अब ये गाउसीय क्षेत्र क्या है? तो ऐसा इमेजिनरी, ऐसा काल्पनिक क्षेत्र जो हम किसी आवेश के आसपास बना देते हैं ताकि हम गाउस के प्रमेय का उपयोग करके उस जगह पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाल सकें। तो इसलिए हम लोगों ने गाउसीय क्षेत्र ये वाला लिया है, ठीक है, ये हमारा गाउसीय क्षेत्र है और ये गाउसीय क्षेत्र हम ऐसा ही लेंगे जो दिए गए हमारी जो भी आकृति है उसको पूरी पूरी तरीके से ढक सके। तो यहाँ पर गाउसीय क्षेत्र हम लोगों ने लिया और इसकी त्रिज्या है बड़ा वाला आर, जबकि हमारे जो गोला है उसका जो खोल है, उसका जो त्रिज्या है, उसकी जो त्रिज्या है वो है छोटा आर, ठीक है। तो अब हम क्या करेंगे, अब इस गाउसीय क्षेत्र को लेकर हम वहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे। अगर आर का मान ज्यादा है तो अब देखिए क्या-क्या चीजें आती हैं। पहले तो हमको ये पर, मतलब ये सूत्र पहले से ही पता है कि एक बिंदु पर जो कुल मिला के विद्युत फ्लक्स होगा वो ई डॉट डी एस होता है, ठीक है। अब हम लोगों ने विद्युत फ्लक्स के लिए Q बटा एप्सिलॉन को ले लिया, ठीक है। अब यहाँ पर क्या है कि ये E इस, इसका ही तो मान हमको बाहर निकालना है, तो हम लोगों ने E बाहर लिया और ये हो जाएगा E और बंद क्षेत्र का पृष्ठीय समाकलन ऐसा, और इसके बाद में ये जो कुल मिला के क्षेत्र है किसका है, क्षेत्रफल है बड़े गोले का, और इसलिए हमको क्या मिल गया फोर पाई आर स्क्वायर, ये गाउसीय सतह का क्षेत्रफल है। हम लोगों ने इन दोनों चीजों को गुणा किया। अब हम क्या देखते हैं कि ई निकालने के लिए बाकी सारी चीजों को उधर भेजना है, तो हम लोगों ने ई यहाँ रखा और एक बटा four pi R square Q बटा एप्सिलॉन not, ये चीज को हम और ऐसे भी लिख सकते हैं एक बटा four pi epsilon naught Q बटा आर का वर्ग, आर का वर्ग में बड़ा आर आएगा, क्यू बटा आर का वर्ग, ये हम लिख सकते हैं, ठीक है। अब दूसरी समस्या क्या है कि ये जो क्यू है वो क्या है, तो हम लोगों ने क्या देखा है कि डी क्यू बराबर, मतलब क्यू बराबर यहाँ पर हो जाएगा सिग्मा, और ये सिग्मा क्या है, आवेश घनत्व है, और गुणा फोर पाई आर का वर्ग, ये छोटा वाला आर जो है वो हमारे खोखले गोले का की त्रिज्या है। तो ये जानकारी हम लोगों ने उठाई और हम लोगों ने ये जानकारी यहाँ डाल दी। अब भाई यहाँ पर Q है तो Q के बदले सिग्मा फोर पाई आर का वर्ग, ये एक जानकारी यहाँ पर आ गई।
अब हम क्या देखेंगे कि जो जो चीज़ें कटती हैं उसको सबसे पहले हम कटाएंगे। तो यहाँ पर पाई कटता है फोर पाई, और यहाँ पर भी फोर पाई कटता है, तो हमको मिला यहाँ पर ये वाला सिग्मा और एप्सिलॉन not. ये देखिए सिग्मा बटा एप्सिलॉन not और आर का वर्ग बटा गाउसी आर का वर्ग, मतलब दोनों आर का ये जो अनुपात है, वर्गों का अनुपात है, ये चीज़ हम ले लेंगे और इससे ही हमको उस स्थान पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता मिलने वाली है। लेकिन ये क्या मिलेगा, परिमाण ही मिलेगा। तो मुझे लगता है कि आप ये चीज़ समझ गए होंगे। अब देखते हैं अगला। तो यहाँ पर क्या होने वाला है, यहाँ पर हमारे दोनों के दोनों त्रिज्याएं, क्योंकि हम कहाँ पर एग्जैक्टली जिस गोले की सतह पर आवेश का वितरण है, जिस गोले की सतह पर आवेश का वितरण है, हम उसी जगह पर, मतलब यहीं पर किसी एक जगह विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालना चाहेंगे। और इसलिए हम लोगों ने क्या किया कि यहीं पर एक बराबर त्रिज्या वाला एक गाउसीय पृष्ठ उसकी कल्पना कर ली। अब देखिए गाउसीय पृष्ठ भी वही है और हमारा आवेशित जो गोला का खोल है वो भी वहीं पर है। अब हम लोग क्या करेंगे कि हम लोगों ने क्या देखा था, यहाँ पर आर का वर्ग बटा आर का वर्ग, ये जो है यहाँ पर भी, अब यहाँ देखिए कि ये, ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा किसके बराबर, भाई दोनों आर बराबर हैं, आर बराबर आर, दोनों आर बराबर हैं, इसलिए मैं यहाँ पर भी आर का वर्ग और यहाँ पर भी आर का वर्ग लिख दूंगा। तो यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता किससे निकलेगी, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकलेगी आवेश घनत्व बटा एप्सिलॉन, ये चीज है। अब अगर मैं इससे ये कोशिश करूं कि जो है आ, मैं कूलम के नियम के बारे में एक बार सोचने की कोशिश करूं, तो मैं मुझे कुछ नहीं करना है। ये जो सिग्मा है इसका मान क्या होता है, क्यू बटा फोर पाई आर स्क्वायर, और ये ये मान अगर मैं वहां डाल दूं तो यहाँ पर मुझे क्या मिलेगा, यहाँ मिलेगा, यहाँ पर मिलेगा सिग्मा बटा एप्सिलॉन शून्य और क्यू बटा फोर पाई आर का वर्ग। अब मैं इसको दोबारा अपनी सुविधानुसार व्यवस्थित कर लूँगा। तो सिग्मा के बदले ही तो हम लोगों ने ये डाला था, तो यहाँ पर सिग्मा हमको हटाना पड़ेगा, ठीक है। चलिए, तो यहाँ पर सिग्मा हटा दिया हम लोगों ने और उसके बाद में यहाँ पर एक ले लिया। चलिए, तो अब ये हो जाएगा किसके बराबर, एक बटा four pi epsilon naught Q बटा आर का वर्ग। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अधिकतम यहाँ पर होगी उस सतह पर, और जैसे जैसे हम दूर जाते जाएंगे वैसे वैसे विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कम होती जाएगी। अच्छा, यहाँ पर एक बात और ध्यान देनी है कि क्यों यहाँ पर हम देख रहे हैं कि हम लोगों ने जो यहाँ आवेश दिया हुआ था क्यू, वो तो पूरी पूरी सतह पर बटा हुआ है, लेकिन जब हम लोगों ने यहीं पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालने की कोशिश की तो हमको इस तरीके से महसूस हुआ, हम लोगों ने ये चीज़ देखा कि हम, हम लोग लोगों ने ये मान लिया कि आवेश कहाँ पर केंद्रित है, केंद्र पर केंद्रित है, वहाँ पर जाकर इकट्ठा हो गया है, जबकि वो बटा हुआ है। लेकिन फिर भी जब हम लोगों ने विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकाली और ये जो त्रिज्या है आर है, तो जो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इस बिंदु पर निकाली तब हमको ऐसा लगा जैसे वहां पर कोई बिंदु आवेश है और वहां पर पूरा का पूरा आवेश इकट्ठा है। ठीक है, तो ये चीज हम लोगों ने समझ ली है। अब हमको देखना है कि गोली क्षेत्र के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कितनी होती है। तो आप समझ लीजिए कि मैं दो रंगों का उपयोग करता हूं। ये जो काला वाला है ये असल में हमारा वो धात्विक गोला है जिस पर हम लोगों ने आवेशों का वितरण किया है, समझिए। ठीक है, और अब मेरी इच्छा हो गई कि मैं विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कहाँ निकालूं। विद्युत क्षेत्र की तीव्रता अंदर कहीं इस बिंदु पर निकालूंगा। तो जब मुझे इस बिंदु पर निकालना है तो मैं एक ऐसा गोला बनाऊंगा जिसका केंद्र जो है वो विद्युत धात्विक गोले के खोल से कोइंसाइड करता है, मिलता है। अब ये हमारा क्या है, ये हमारा है गाउसीय सतह या गाउसीय पृष्ठ। ठीक है, अब आप फिर से ध्यान दीजिए कि हमारा कूलम गाउस का प्रमेय कहता क्या है। तो गाउस का प्रमेय कहता है कि किसी आवेश के द्वारा किसी बिंदु P पर हम विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालेंगे तो कैसे निकालेंगे? हम क्या करेंगे कि इसी को लेके एक काल्पनिक गाउसीय पृष्ठ की कल्पना करेंगे और उसके बाद में यहां पर कुल मिला के फ्लक्स जो है, जो छोटा सा फ्लक्स है, उसका मान निकालेंगे। और अगर पूरे क्षेत्र के लिए निकालते हैं तो वो फ्लक्स का मान हो जाएगा क्या, पूरे क्षेत्र के लिए फ्लक्स का मान होता है Q बटा एप्सिलॉन, और इस छोटे से क्षेत्रफल के लिए फ्लक्स का मान होता है E डॉट ds। इन दोनों चीजों को मिलाएंगे। लेकिन यहां पर जो ध्यान देने वाली बात है वो ये है कि जो आवेश है वो इस गोले के द्वारा ढका हुआ है, मतलब आवेश इसके अंदर है। किसके अंदर है? हमारे गाउसीय पृष्ठ के अंदर। अगर आवेश कहीं बाहर होता तो इस गाउसी पृष्ठ के अंदर नहीं होता तो हम क्या बोलते हैं कि इस इस आवेश के कारण यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता नहीं निकाल सकते। उसके लिए हमको क्या करना पड़ेगा, इस आवेश को भी ढकना पड़ेगा। अच्छा, यहाँ पर एक और महत्वपूर्ण बात है कि मैं आवेश इसके अंदर चाहे कैसे भी रखूं, मतलब यहाँ पर अगर मैंने प्लस टू, ठीक है, माइनस थ्री, माइनस नाइन, इस तरीके से मैंने बहुत सारे आवेश इस गाउसी पृष्ठ के अंदर डाल के रख दिए हैं। तो अब अगर मेरे को, मुझे विद्युत क्षेत्र, विद्युत क्षेत्र की तीव्रता निकालनी है इस बिंदु पर, तो मैं सारे के सारे आवेशों को क्या करूंगा, जोड़ दूंगा। तो यहाँ पर एक, यहाँ पर दो और यहाँ पर है कुल मिला के ऋणात्मक दस आवेश। तो यहाँ पर Q का मान ऋण दस हो जाएगा। बस इसके अंदर जितने भी आवेश हों फर्क नहीं पड़ता, हम उनको एक जगह इकट्ठा मान लेंगे और इस जगह में विद्युत क्षेत्र की तीव्रता पर कोई खास गणितीय रूप से फर्क नहीं पड़ने वाला है, ठीक है। लेकिन अगर आवेश इस गाउसी पृष्ठ के बाहर है तब बात उलट जाती है। तब हम इस बाहरी आवेश के कारण गाउसी पृष्ठ के अंदर यहाँ पर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता की गणना नहीं कर सकते। उसके लिए हमको दूसरा गाउसी पृष्ठ बनाना पड़ेगा। अगर ऐसी बात है तो फिर अब आप देखिए कि यहाँ तो सारा का सारा आवेश बाहर ही है और अंदर में कुल कुल आवेश कितना है, शून्य है। तो जब अंदर कुल आवेश शून्य होगा तो उसके कारण विद्युत क्षेत्र की तीव्रता Q बटा एप्सिलॉन not और ये बराबर किसके हो जाएगा, शून्य बटा एप्सिलॉन not, मतलब शून्य। तो इसके अंदर जो है वो विद्युत क्षेत्र की तीव्रता कैसी होगी, शून्य होगी। अब आप याद कीजिए कि हम लोगों ने इलेक्ट्रोस्टैटिक स्थिर वैद्युत शील्डिंग के बारे में बात की थी, ठीक है। तो शील्ड, अब अगर मान लीजिए कि एक आप लोहे की कार में बैठे हुए हैं अंदर, और अगर ऊपर से बिजली गिरी तो लोहे की कार में पूरी तरीके से आवेश फैल जाएगा, ठीक है। और लोहे की कार में पूरी तरीके से आवेश फैल जाने के बावजूद अंदर आप सुरक्षित रहेंगे। क्यों? क्योंकि उसके अंदर किसी भी धात्विक खोल के अंदर विद्युत क्षेत्र की तीव्रता हमेशा कैसी होती है, शून्य होती है, क्योंकि सारा आवेश बाहर है। और अगर आप गाउसी पृष्ठ का उपयोग करके, गाउस के प्रमेय का उपयोग करके विद्युत क्षेत्र की तीव्रता इसके अंदर निकालने की कोशिश करेंगे तो आपको हमेशा उत्तर शून्य ही मिलेगा। ये बात समझने के लिए बहुत जरूरी थी और हम लोगों ने ये समझ ली। अब हम देखते हैं हमारी आखिरी बात। Thank you. अगले वीडियो में हम इसी क्या गाउस के प्रमेय का जो है उपयोग करके हम कुछ और उदाहरण देखेंगे जो कि हमारी परीक्षा के दृष्टि से बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। तो उन चीज़ों पर भी ध्यान देते रहिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।